सो what if के Season 3 का trailer आ चुका है एंड ये काफी ज्यादा भवान लग रहा है, जिसमें सिर्फ आठ एपिसोड्स होने वाले हैं और इसमें जो कॉमन एनिमी होने वाला है उसके बारे में कुछ भी पता नहीं है, तो उसके बारे में भी स्पेकुलेट करेंगे एंड जो भी हमें इंफॉर्मेशन इस trailer में दिखने वाले सीन से पता चलता है उस पर भी थोड़ा सा डिस्कशन करेंगे। जहां पे सबसे पहले हम बात करने वाले हैं इन सीन्स की जिसमें हम मोनिका एंड सैम विल्सन को एक साथ देखते हैं और अगले ही पर ये दोनों मून नाइट, शैंग-ची एंड और भी बाकी हीरोज के साथ मिलकर अपने मेगाज़ॉर्ड को कंट्रोल कर रहे होते हैं, जहां पे सैम चिल्लाता भी है अवेंजर्स असेंबल। यहाँ पे हमें रेड गार्डियन भी देखने को मिलता है और तो और ये देखना काफी दिलचस्प होगा कि यहाँ पर ये लोग किसके अगेंस्ट लड़ रहे हैं। मैं यहाँ पे इनको मेगाज़ॉर्ड इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि भाई ये पावर रेंजर्स जैसा फील दे रहा है, जिसके अंदर ये ऑब्वियसली किसी बड़े थ्रेट से लड़ रहे होंगे। अब ऐसा तो सुनने में आया था कि वो जो बड़ा थ्रेट है वो गामा मॉन्स्टर्स होने वाले हैं, पर ऐसा भी हो सकता है कि सर्टर एसगार्ड को तबाह करने के बाद से अर्थ पर आया है अटैक करने के लिए और उनको रोकने के लिए ही यहाँ पर ये खड़े हैं, जो कि सेंस भी बनाता है क्योंकि यहाँ पे मून नाइट बोलता भी है कि अगर हम इसको नहीं रोक पाए तो फिर अर्थ अपने हीरोज को खो देंगे और आखिरी होप को भी खो देंगे। वेल, आपको क्या लगता है कि इतने बड़े मेगाज़ॉर्ड का इस्तेमाल करके ये एवेंजर्स किससे लड़ रहे होंगे? हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। इसके बाद हम बात कर लेते हैं रिरी विलियम्स के बारे में, क्योंकि पहले तो मुझे लग रहा था कि ये शूरी हो सकती है, बट इसके चेस्ट में वो जो आयरन हार्ट का सिंबल दिखा जो कि आयरन मैन के जैसा लग रहा है, वो देख के काफी ज्यादा मजा आ गया। और ये काफी ज्यादा एडवांस सूट पहनी हुई है जो कि सुपीरियर आयरन मैन जैसा थोड़ा वाइब दे रहा है, बट इसमें वाकांडन टच भी है। और हम सबको पता है कि जब टेक की बात हो तो इसका विलन भी टेक ही होने वाला है, जो कि और कोई नहीं बल्कि ये विजन होगा, जो कि शायद तक स्पेक्ट्रल विजन के नाम से जाना जाए, जो कि असल में व्हाइट विजन है। तो हो सकता है कि इस कहानी के अंदर हमें एमसीयू का ही आगे का वर्जन दिखाया जाए, जहां पे ये व्हाइट विजन वापस जाके एक रोबोट आर्मी खड़ा करता है अल्ट्रॉन के जैसे, और यहाँ पे इसका जो थॉट प्रोसेस रहता है वो अल्ट्रॉन से अलाइन करता है, ना कि ओरिजिनल विजन से। एंड यहाँ पर सिर्फ रिरी विलियम्स ही नहीं है जो इस व्हाइट विजन का सामना करेगी, बल्कि इसके अगेंस्ट होंगे और एक टीम जिसमें वोंग, वैल्किरी, ओकोए और मेरे ख्याल से सैंगची की चाची होने वाली है, क्योंकि इस व्हाइट विजन के अगेंस्ट आप इन लोगों को लड़ते हुए शॉट के अंदर देख सकते हैं। सो ये देखना काफी ज्यादा दिलचस्प होगा कि व्हाइट विजन इनसे कैसे लड़ता है, क्योंकि भले इसके पास माइंड स्टोन ना हो, लेकिन ये है तो बहुत ही पावरफुल कैरेक्टर जिसको एमसीयू में फुल पोटेंशियल में कभी नहीं दिखाया गया। जो फुल पोटेंशियल दिखाया गया था वो भी what if के अंदर था, तो यहाँ पर ये लोग काफी ज्यादा वाइल्ड हो सकते हैं। अब हम बात करते हैं अगली सीन की, जहां पर हम देखते हैं कि निक फ्यूरी और कोल्सन वापस आ चुके हैं अपनी स्क्रल आर्मी के साथ। एज पीछे में ये जो दो लोग दिख रहे हैं ये स्क्रल लग रहे हैं। अब ये किस एपिसोड का पार्ट है इसका तो हमें कोई आइडिया नहीं है, लेकिन ये मोस्ट प्रोबेबली उस एपिसोड से जुड़ा हुआ हो सकता है जिसमें हमें Darcy and Howard the Duck दिखे। अब आपको याद होगा तो पिछले What if में हमें देखने को मिल चुका है कि डार्सी होवर्ड और डक से शादी करती, तो क्या पता इन लोग अब एक सीरियस रिलेशनशिप में हो एंड वही चीज हमें यहाँ देखने को मिले। और इस एपिसोड का जो टोन होगा वो काफी ज्यादा लाइट हो, जो कि कॉमेडी पर ज्यादा फोकस करता हो। मेरे ख्याल से जो योंडो का शॉट भी हमें देखने को मिला है ये सब उसी का पार्ट होने वाले। इसके बाद अगर हम बात करें Winter Soldier and Red Guardian की टीम अप की, तो भाई ये चीज काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग हो सकता है, क्योंकि अगर आप देखो तो जो हमें थंडरबोल्ट्स का trailer देखने को मिला है उसके अंदर भी रेड गार्डियन विंटर सोल्जर को देख के काफी ज्यादा खुश हो रहा होता है। तो ये एक तरह का प्रीक्वल या फिर उन लोगों के हिस्ट्री से रिलेटेड एक एपिसोड हो सकता है जहां पे ये उनकी फ्रेंडशिप को दिखाए, जो कि trailer में भी काफी ज्यादा एविडेंट था, जहां पे कुछ एजेंट्स इन दोनों के पीछे पड़े हुए हैं और ये लोग उनकी पुंगी बजा के भाग रहे थे। What if season 3 का जब पहला ग्लिम्स हमें मिला था वो इन दोनों का ही मिला था। इसके बाद हमें कई सारे एपिसोड्स के सीन्स एक एक करके दिखाए जाते हैं, जिसमें से एक के अंदर शायद तक ये हो कि टेन रिंग्स की कहानी एशिया में ना होकर वेस्टर्न साइड में टेक प्लेस कर रही हो, वो भी काउबॉय के टाइम में। और यहाँ पर हमें वेनमो दिखाए जाते हैं और इसके साथ जो लड़की है वो ऐसा कहा जा रहा है कि केट बिशप होने वाली है। तो ये देखना दिलचस्प होगा कि ये कैसे प्ले आउट होने वाला है, क्योंकि trailer के एक शॉट के अंदर हमें किंग्समैन जैसे फाइट की थोड़ी सी ग्लिम्स दिखती है जो कि काउबॉय से रिलेटेड होती है। यह होने वाला है। फिर दिखता है trailer का one of the best scene जो कि है स्टॉर्म, बट वो अपने म्योनिर के साथ है जो कि खुद को गॉड क्लेम करती है और वो उस मॉन्स्टर को इस दुनिया में आने से रोक रही है जो कि हमें पिछले सीजन में देखने को मिला था। एंड मे बी इसी वाले एपिसोड में ज़ूस भी अर्थ पे आए और वो यहाँ पर स्टॉर्म की मदद करे। वैसे देखा जाए तो स्टॉर्म एक ओमेगा लेवल म्यूटेंट है, तो उसके पावर्स ऑलरेडी काफी ज्यादा हाई है और म्योनिर उसके पावर को शायद तक उतना अपलिफ्ट ना भी करे, क्योंकि कॉमिक्स में ऐसा ही हुआ था कि जब उसको म्योनिर ऑफर किया गया था तो उसने ठुकरा दिया था, लेकिन फिर बाद में उसने एक म्योनिर का रेप्लिका को अपनाया था जिसका नाम रखा गया था स्टॉर्म कास्टर। तो हो सकता है कि ये स्टॉर्म कास्टर ही हो, ना कि म्योनिर, क्योंकि म्योनिर को तो हम भैया थॉर के साथ ही एसोसिएट करते हैं, कोई ऐरा गैरा उठाएगा तो वो हमें नहीं जमने वाला। इसके अलावा हो सकता है कि ये फाइनल एपिसोड का ही हो, क्योंकि हम देखते हैं कि काहोरी और जो वॉचर्स रहते हैं सब आपस में बोल रहे होते हैं कि हमें किसी बहुत ही बड़े पावर हीटर की जरूरत है, और तभी उसके बाद हमें स्टॉर्म को दिखाया जाता है। खैर अब बात कर लेते हैं एक दूसरे एपिसोड की जिसके अंदर हमें डोरमामू के भी ग्लिम्स देखने को मिले हैं। तो मे बी ये वो एपिसोड है जिसमें काइसिलिस डोरमामू को आजाद करने में कामयाब हुआ हो एंड ये लोग सब मिलकर उसको रोक रहे हो। डोरमामू इतनी कैपेबिलिटी तो रखता ही है कि वो एवेंजर्स लेवल थ्रेट बन सके, बट क्या वो what if के अंदर इतना बड़ा थ्रेट बनेगा या बस झलक दिखाने के लिए है, ये तो हमें what if के सीरीज में ही पता चलेगा। इसके अलावा हमें पहली बार वाटू के अलावा एक दूसरा या फिर कहें तीन वॉचर देखने को मिलते हैं और ये लोग यहाँ पे वॉचर को रोक रहे होते हैं। अब हो सकता है कि ये वाटू वॉचर का भतीजा हो जो कि है एरॉन। बेसिकली जब वाटू ऐसे इंटरफेरेंस करना चालू कर देता है तब वो भी आके ऐसे इंटरफेयर करके उसको रोकने की कोशिश करता है या फिर उसको दबाने की कोशिश करता है। एंड सेम चीज हमें यहाँ पे भी देखने को मिले। इनफैक्ट ऐसा भी हो सकता है कि जितने भी थ्रेट्स हमें देखने को मिले इस सीजन के अंदर उसके पीछे इन लोगों का हाथ हो और फिर हमें वॉचर वर्सेस वॉचर तो देखने को मिले और इन लोगों द्वारा जो मैनिपुलेटेड कैरेक्टर्स है और जो थ्रेट बने हैं उन लोगों को हीरोज रोक रहे हैं। ये काफी ज्यादा बवाल स्टोरी बन सकता है क्योंकि हम वॉचर के साथ कावोरी और कैप्टन कार्टर को देखते हैं जिनको वार्टिव ने ही बिल्ड किया है ओवर द टाइम अपने इंटरफेरेंस की वजह से, और उनको काउंटर करने के लिए एरोन ने भी कुछ विलन्स बनाए। यहाँ पर हमें एक नई कैरेक्टर दिखती है जो कि कावोरी के जैसे एमसीयू ओरिजिनल होने वाली है, जिसका नाम शायद तक बर्डी होगा और इसको जो वॉइस दी है वो हमें फैंटास्टिक फोर में देखने को मिलने वाली। तो हो सकता है कि ये सब इंटरकनेक्टेड हो। इसके अलावा ये शॉट पर तो आप लोगों का ध्यान गया ही होगा जहां पे ये प्लेनेट ब्लास्ट होता है और ए बनता है which means Avengers. But what if हम इसको फोर के जैसा देखें तो इसके अलावा अगर आप देखो तो यहाँ पर ये आंख जैसा लग रहा है। सो मे बी यहाँ हो सकता है कि टियामट आजाद हो गया हो एंड उसी को हमें यहाँ पे देखने को मिला और वही हमें यहाँ पर देखने को मिल रहा है। बट ये रिंग्स के वजह से हम कह सकते हैं कि टियामट इस बार अर्थ पे नहीं बल्कि एक दूसरे प्लेनेट पे था, लेकिन अगर वो दूसरे प्लेनेट पे था तो उसको पावर मिलेगा कहाँ से? खैर ये तो सोचने वाली बात है जो कि हम उतना नहीं सोचने वाले और देख के ही जान जाएंगे इसका जवाब क्या है। इसके अलावा सबसे यूनिक और सबसे हंसने वाली बात जो मुझे लगी इस trailer के अंदर वो थी अगाथा हार्कनेस की, क्योंकि ये वो कैरेक्टर है जिस मार्वल वालों ने कॉमिक्स में खुद की सीरीज ना दी हो जिसमें वो लीड कर रही हो, लेकिन एमसीयू में उसको एक अपना शो मिल गया। एंड what if में एक ऐसा एपिसोड है जिसके अंदर वो सब कोई को हरा कर सेलेस्टियल लेवल की बन जाती है। एंड मैं ये मजाक नहीं कर रहा गाइस, अगर आप इस शॉट में देखो तो यहाँ पर आप अगाथा को देखते हो जिसके पीछे में किंगो रहता है, प्लस उसके गले में जो हार है वो हार ब्लैक पैंथर की जो लेगेसी है उससे बिलोंग करती है, मतलब एटलीस्ट वैसा लग रही है। बट अगर ये वहां से बिलोंग नहीं भी करती है तो आप इस शॉट को देखो जहां पर हम अगाथा के ग्रैंड रूप को देखते हैं और उसका जो डिजाइन है वो काफी हद तक सेलेस्टियल से मैच खाता है। इनफैक्ट इस what if के trailer में हमें आयशा भी देखने को मिला जिसके सामने दो लोग खड़े रहते हैं। अभी दो लोग कौन है उसका तो अंदाजा नहीं लग पा रहा है, लेकिन अगाथा का ये विशाल रूप देख के मुझे काफी ज्यादा हंसी आ रही है भाई, जिस कैरेक्टर को कभी उतना भाव ना मिला हो इस सीजन के अंदर उसको इतना ज्यादा पावर दे रहे हैं जितना शायद तक किसी एमसीयू कैरेक्टर को ना मिला हो। खैर ये सीजन काफी ज्यादा बवाल होने वाला है क्योंकि इसमें हमें मेगाजॉर्ड्स देखने को मिलने वाले हैं एंड शायद तक वो हल्क मॉन्स्टर से ही लड़ रहे हो, क्योंकि यहाँ पे हम देख सकते हैं कि हल्क के ऊपर ऐसा अटैक किया जा रहा लेजर बीम से, सो मे बी हो सकता है, वी डोंट नो, बट देखते हैं कि क्या होगा आगे। क्या ये SEASON 1 की हाइप को मैच कर सकता है या उसको सरपास करता है, क्योंकि सीजन 2 में दिखाया तो काफी कुछ था, लेकिन मुझे लगता है कि SEASON 1 ज्यादा बेटर था जब से सीजन 2 के फाइनल एपिसोड को देखा था। आपका क्या कहना है आप हमें कमेंट सेक्शन के जरिए बता सकते हैं। मिलते हैं अगले एपिसोड में, तब तक के लिए tata bye bye good night. अगर आपने कोई चीज नोटिस किया हो जिसके ऊपर हमने बात ना किया हो तो आप हमें कमेंट सेक्शन के जरिए बता सकते हैं। Thank you for watching this video, see you soon.